नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पर। दोस्तों वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस तीस मई से शुरू होने वाला है। इस प्रतियोगिता में भारत को अपना पहला मैच पाँच जून को साउथ अफ्रीका से खेलना है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर इस पहले मैच में टीम India की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, चार नंबर पर किस खिलाड़ी को मौका मिलेगा और क्या चहल और कुलदीप दोनों साथ में खेलेंगे या फिर टीम मोहम्मद शमी को मौका देगी। दोस्तों ये सभी बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम आपको World Cup से जुड़ी सभी लेटेस्ट न्यूज़ देते रहे। तो दोस्तों अब बिना वक्त जाया किए सीधा बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं दोनों ओपनर्स की, जो होंगे रोहित शर्मा और शिखर धवन। दोस्तों इन दोनों से टीम को काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। भारतीय टीम इनसे यही आशा करेगी कि ये दोनों टीम को अच्छी शुरुआत दिलाएं। दोस्तों रोहित शर्मा का फॉर्म भले ही I P L में इतना अच्छा ना रहा हो, लेकिन दोस्तों वो टी ट्वेंटी का अलग फॉर्मेट था और ये ओ डी आई का पचास ओवर्स का अलग फॉर्मेट है। यहाँ पर रोहित शर्मा दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक है और लंबी पारियाँ खेलने में भी माहिर है। वहीं दोस्तों धवन ने I P L में शानदार फॉर्म दिखाया था और वो उसी फॉर्म को जारी रखना चाहेंगे। दोस्तों रोहित और धवन का रिकॉर्ड भी इंग्लैंड में अब तक का शानदार रहा है। ऐसे में ये दोनों टीम के लिए एक बार फिर से मैच विनर साबित हो सकते हैं। इसके बाद दोस्तों तीन नंबर पर खेलते हुए नजर आएंगे टीम India के सबसे भरोसेमंद कप्तान Virat Kohli, जिन पर टीम को चैंपियन बनाने की पूरी जिम्मेदारी होगी। इसके बाद दोस्तों चार नंबर का प्लेस अभी तक कुछ कंफर्म नहीं हुआ है कि यहाँ पर कौन बल्लेबाजी करेगा। इस जगह पर दो खिलाड़ियों के नाम सबसे आगे हैं, वो है के एल राहुल और विजय शंकर का। दोस्तों अगर बात करें के एल राहुल की तो वो एक टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट बल्लेबाज है और ओ डी आई क्रिकेट में उन्होंने अपने आप को इतना साबित नहीं किया है। वहीं शंकर ने भले ही I P L मुकाबलों में इतने रन्स ना बनाए हो, लेकिन हाल ही में India के लिए खेलते हुए उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया था। उनके पास वनडे खेलने की अच्छी स्किल्स है, ज़रूरत पड़ने पर वो कुछ ओवर की गेंदबाजी भी कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों इस नंबर पर पहले चॉइस के तौर पर विजय शंकर को देखा जा रहा है। इसके बाद दोस्तों पाँचवें नंबर पर टीम के सबसे अनुभवी खिलाड़ी और पूर्व कप्तान एम एस धोनी खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों धोनी ने I P L में जिस तरह की बल्लेबाजी की है उसी तरह की बल्लेबाजी की उम्मीद उनके फैंस को World Cup में भी रहेगी। हम सभी भी यही चाहेंगे कि धोनी मैच को फिनिश करके भारतीय टीम को जीत दिलाने में अपना अहम योगदान दे। इसके बाद दोस्तों छः नंबर पर केदार जाधव खेलते हुए नजर आएंगे, जो फिलहाल अब पूरी तरह से फिट हो चुके हैं और World Cup मुकाबलों में खेलने के लिए तैयार भी हैं। इसके बाद दोस्तों सात नंबर पर धाकड़ ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या खेलेंगे। दोस्तों पांड्या से इस बार टीम को बहुत ज़्यादा उम्मीदें होंगी, क्योंकि पांड्या ने I P L में शानदार बल्लेबाजी की थी और लोअर ऑर्डर में बैटिंग करते हुए उन्होंने कई मैचों को फिनिश किया और अपनी टीम मुंबई इंडियंस को जीत भी दिलाई थी। वहीं गेंदबाजी में भी जब पांड्या को मौके मिले उन्होंने बड़े विकेट्स भी चटकाए थे। ऐसे में पांड्या World Cup में भारतीय टीम के लिए ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों बात करें गेंदबाजों की तो यहाँ पर आठ नंबर पर भुवनेश्वर कुमार खेलते हुए नजर आएंगे। इसके बाद दोस्तों बात करें नौ नंबर की तो यहाँ पर दोस्तों चहल या फिर कुलदीप दोनों में से किसी एक खिलाड़ी को मौका मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों इंग्लैंड की पिच और कंडीशन के हिसाब से तेज गेंदबाजों को थोड़ी सी मदद मिलती है। ऐसे में भारतीय टीम तीन रेगुलर पेस गेंदबाजों के साथ मैदान पर उतर सकती है, जिसकी वजह से कुलदीप या फिर चहल किसी एक को बाहर बैठना पड़ सकता है। दोस्तों I P L में चहल शानदार फॉर्म में रहे थे, वहीं कुलदीप यादव का फॉर्म अच्छा नहीं रहा था, ना तो उन्हें विकेट्स मिल रहे थे और ना ही वो रन्स रोक पा रहे थे। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर कुलदीप यादव पे ही टीम भरोसा करेगी और उन्हें ही प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा, क्योंकि दोस्तों वो एक चाइना मैन रिस्ट स्पिनर है और बल्लेबाजों को उन्हें समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसके बाद दोस्तों दसवें नंबर पर मोहम्मद शमी को मौका मिलेगा। वहीं दोस्तों ग्यारहवें और आखिरी नंबर पर टीम India के स्टार गेंदबाज जसप्रीत बुमराह खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों अंत में बात करें फाइनल प्लेइंग इलेवन की तो वो कुछ इस प्रकार से हो सकती है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को क्या लगता है भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है पहले मैच में, ये हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।